Tasty Kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं Sabudana ki kheer. आप देख सकते हैं एकदम खिला खिला sabudana मोतियों की तरह दिख रहा है। एकदम अलग अलग बिल्कुल भी चिपकी नहीं है हमारी Sabudana ki kheer. एकदम स्वादिष्ट और हेल्दी kheer बनी है हमारी। अक्सर लोगों की शिकायत होती है कि उनकी kheer फट जाती है, जल जाती है या चिपचिपी बनती है। अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो बिल्कुल परफेक्ट kheer बनेगी आपकी। Sabudana kheer बनाने के लिए हमें चाहिए sabudana. हम आधा कटोरी sabudana लेंगे। तो सबसे पहले हम sabudana को अच्छे से वॉश करेंगे, क्योंकि sabudana में होता है बहुत सारा starch. तो इसको हम अच्छे से वॉश कर लेंगे। हम इसको चार से पाँच बार वॉश करेंगे। जितना भी इसमें एक्स्ट्रा पाउडर होता है यानी कि starch, वो निकल जाएगा, जिसकी वजह से आपकी kheer बिल्कुल भी चिपकेगी नहीं। आप देख सकते हैं पानी कितना क्लाउडी हो गया है। इसको हम हटा देंगे, फिर दूसरे पानी से वॉश करेंगे। इसी तरीके से हम इसे चार से पाँच बार वॉश करेंगे, जिससे कि ये अच्छे से साफ़ हो जाए। आप देख सकते हैं हमने sabudana को अच्छे से वॉश कर लिया है। अब हम इसके अंदर डालेंगे दूध। हमने आधा कटोरी sabudana लिया था, तो हम एक कटोरी दूध लेंगे, जिससे कि ये अच्छे से डूबे हुए रहे। इसको अब हम रख देंगे एक घंटे के लिए, जिससे कि अच्छे से ये फूल जाए दूध में। देख लेते हैं Sabudana kheer बनाने के लिए हमें किन चीज़ों की आवश्यकता होगी। Kheer बनाने के लिए हम लेंगे sabudana. हमने आधे कटोरी sabudana लिया है, जिसे हमने एक कटोरी दूध में घंटे के लिए भिगो के रख दिया था। आप देख सकते हैं कितने अच्छे से फूल गए हैं। अब हम लेंगे चीनी। हमने आधा कटोरी चीनी लिया है। एक बड़ा गिलास हम दूध लेंगे। ड्राई फ्रूट्स में हमने बादाम लिया है, उसे हमने छोटा-छोटा काट लिया है। किशमिश लिया है हमने और makhana लिया है, उसको भी हमने छोटा-छोटा काट लिया है। अब हम चलते हैं अपनी Sabudana kheer बनाने के लिए। Kheer बनाने के लिए हमने लिया है पतीला। हमने गैस ऑन कर लिया है। इसमें डालेंगे sabudana, जो हमने पहले से ही भिगो के रखा था दूध में। एक बड़ा गिलास हम दूध लेंगे। टोटल हमें आधा लीटर दूध लगा है। हमने पहले से ही भिगो के रखा था sabudana को। अब हम इसे कलछी से चलाते रहेंगे, पूरे नीचे तले तक ले जाएंगे, जिससे कि नीचे जले ना ये। उबाल आने तक इसे ऐसे ही चलाते रहेंगे ताकि फटे ना ये। आप देख सकते हैं उबाल आना शुरू हो गया है। टोटल पाँच मिनट लगे हैं उबाल आने में। फ्लेम लो कर देंगे और इसे ऐसे ही पकने देंगे दस पंद्रह मिनट तक।
आप देख सकते हैं sabudana ट्रांसपेरेंट से कलर के होने लग गए हैं, एकदम मोतियों जैसे खिले खिले दिख रहे हैं। अब आप देख सकते हैं हमारी Sabudana kheer पहले से ठीक हो चुकी है। पकाते हुए हमें 10 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसके अंदर डालेंगे ड्राई फ्रूट्स। इसके अंदर डालेंगे कटे हुए makhana. खाना डालने से kheer काफ़ी स्वादिष्ट बनेगी। आप ज़रूर इस तरीके से ट्राई करें। अब हम इसमें डालेंगे हम किशमिश। इसी के साथ ही हम डालेंगे आधा कटोरी चीनी। हमने आधा कटोरी sabudana लिया था तो हम आधा कटोरी चीनी लेंगे। इसे ऐसे ही चलाते रहेंगे जब तक चीनी अच्छे से घुल ना जाए। तब तक इसे ऐसे ही चलाएं जब तक एक उबाल ना आ जाए, क्योंकि फट जाता है। अब हम इसमें इलायची पाउडर डालेंगे और इसे low flame पर ऐसे ही पकने देंगे पाँच मिनट के लिए। आप देख सकते हैं कितनी थिक Sabudana kheer बन के रेडी हुई है हमारी। इसमें काफ़ी अच्छी खुशबू आ रही है। टोटल हमें बीस मिनट लगे हैं Sabudana kheer बनाने में। अब हम इसे रख देते हैं ठंडा होने के लिए, फिर हम इसे सर्व करेंगे। अब आप देख सकते हैं हमारी Sabudana kheer ठंडी होने के बाद काफ़ी ठीक हो गई है। अब हम सर्व करते हैं। आप देख सकते हैं कितनी टेस्टी लाजवाब Sabudana kheer बन के रेडी हुई है हमारी। मोतियों की तरह खिली खिली दिख रही है। garnish करने के लिए इसमें हम बादाम डालेंगे। हमने पहले से ही कट करके रख लिया था। इतनी स्वादिष्ट kheer आपने कभी नहीं खाई होगी। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। अगर आप मेरी तरह Sabudana kheer बनाएंगे तो आपकी kheer ना फटेगी, ना जलेगी और ना चिपचिपी बनेगी। आपको हमारी ये रेसिपी कैसे लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको हमारे हर न्यू रेसिपी की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि मैं आपके लिए कौन सी न्यू रेसिपी लेकर आऊँ।